नमस्कार Mama Bacha में आप सबका स्वागत है। बच्चों की रात में टॉयलेट करने की आदत, ये कैसे छुड़ाएँ, इस पर बहुत ज़्यादा क्वेरीज आती है और मैं बहुत टाइम से सोच रही थी इस पर वीडियो बनाना। सो फाइनली आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि किस एज में और कैसे इस आदत को छुड़ाना चाहिए। देखिए, बच्चों का कोई भी काम होता है, वो अगर एक राइट एज पे, सही एज पे, सही उम्र पे अगर उसको बंद कर दिया जाए, भले ही वो बॉटल फीडिंग की बात हो, ब्रेस्ट फीडिंग की बात हो, खाना खाने की बात हो, pottytraining, टॉयलेट ट्रेनिंग, किसी भी चीज़ की बात हो, अगर वो सही टाइम पे हो जाए तो सही रहता है, अदरवाइज वो चीज़ें बहुत लंबे टाइम तक की चलती रहती हैं। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि बच्चों की जो रात में टॉयलेट करने की आदत है, बेड वेटिंग की, वो हम कैसे बंद करें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और इस तरह की और भी बेबी रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। देखिए, सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, अगर आप रात को बच्चे को डायपर फ्री रखना चाहते हो तो मेक श्योर कि आप बच्चा, आपका बच्चा जो है दिन में डायपर में नहीं रहता हो। अगर बच्चा दिन पे भी डायपर पे है और रात पे भी है, दोनों दिन और रात दोनों साथ में आप बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो। तो पहले तो आपको बच्चे को दिन में डायपर फ्री करना है, उसके बाद ही आपको रात के लिए कोशिश करना है। अब दिन का डायपर फ्री करने के लिए देखिए, जो डेढ़ दो साल के बच्चे होते हैं ना, वो ज्यादातर बता देते हैं जब भी उनको टॉयलेट आता है, या फिर जैसे आप उनको टॉयलेट ट्रेनिंग दे रहे हो उस टाइम पे आप बच्चे को ना जैसे दो दो घंटे में पूछते रहो। आप जानते होंगे आपका बच्चा कितनी देर में वैसे टॉयलेट करता है, बट अदरवाइज आप दो दो घंटे में पूछते रहो, टॉयलेट आ रहा है, टॉयलेट आ रहा है, वॉशरूम जाना है, तो बच्चे खुद ही हाँ या ना बताएँगे। तो आप इस हिसाब से सिखा सकते हो बच्चे को। स्टार्टिंग में आप ये भी कर सकते हो, ट्रेनिंग पैंट्स आते हैं तो उनको भी यूज कर सकते हो इस, इस दौरान। तो लेकिन हाँ, दिन में आपको बच्चे को डायपर फ्री रखना है, उसके बाद ही आपको रात के लिए कोशिश करनी है। अच्छा, कुछ बच्चे इतने अच्छे होते हैं ना, मतलब डेढ़ दो साल के ही होते हैं और कई बार ऐसा होता है वो हम जब रात को डायपर पहनाते हैं तो उनका ड्राई डायपर जो होता है मॉर्निंग में बिल्कुल ड्राई रहता है, मतलब वो रात को टॉयलेट ही नहीं करते हैं। तो अगर आपके बच्चे का ऐसा डायपर मिल रहा है ना, तो मैं आपको बोलूंगी आप नेक्स्ट डे से ही डायपर मत पहनाओ फिर बच्चे को। आप ये कर सकते हो, ड्राई शीट वगैरह बिछा लो सेफ साइड पे, अपने बेड पे। ड्राई शीट आती है एक क्विक ड्राई शीट, उससे क्या होता है ना कि लाइक टॉयलेट वगैरह अगर बच्चा करता है तो वो पूरा एब्जॉर्ब कर लेती है, नीचे आपके मैट्रेसेस वगैरह जो है वो उन पे कुछ नहीं होगा। तो आप ड्राई शीट रख सकते हो, या इसके अलावा आप मैंने जैसे ट्रेनिंग पैंट्स का बताया वो बच्चे को पहनाकर सुला सकते हो। लेकिन अगर आपको लग रहा है ना कि बच्चा अगर डायपर को ड्राई रख रहा है तो आप मत पहनाओ। यही वजह होती है, कई पेरेंट्स ऐसे होते हैं डेढ़ दो साल के बच्चे होते हैं और वो डायपर फ्री हो जाते हैं रात को भी, क्योंकि उनकी आदत ही नहीं रहती है टॉयलेट करने की। अब लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि ढाई तीन, ढाई तीन साल के हो जाते हैं तो भी उनका डायपर गीला ही रहता है, जैसे मेरी बेटी का था। मतलब मेरी बेटी तीन साल से ऊपर की हो गई थी बट स्टिल वो डायपर में ही टॉयलेट करती थी रात को। अब हमने उसको कैसे सिखाया वो मैं बताती हूँ आपको।
तो देखिए, पहले तो दो दो चीज़ों पे आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल स्ट्रिक्ट होके। पहली चीज़, रात को सोने से पहले बच्चे को कुछ भी लिक्विड मत दो लाइक दूध मत दो, दूध का ग्लास मत दो, पानी का ग्लास मत दो, या कुछ भी जूस वूस मतलब कुछ मत दो। कि रात को सोते वक्त क्या होगा ना, आप इतना पिला दोगे दूध वगैरह और वो रात को पक्का है कि करेगा ही करेगा बच्चा टॉयलेट, और ऐसा होता था नन्नू के साथ। तो हम लोग क्या करते थे, हमने क्या किया, जैसे हम उसको दो टाइम मिल्क देते हैं तो सुबह और एक शाम को चार पाँच बजे दे देते थे, लेकिन रात को नहीं देते हैं, इसी वजह से कि कहीं रात को वो टॉयलेट नहीं करते। ठीक है, और दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान में रखनी है कि आप जब भी सुलाने जाएँ बच्चे को, अब कई बार क्या होता है बच्चे ना, कुछ बच्चे आठ नौ बजे सो जाते हैं, तो ठीक है, अगर उस टाइम पे आप बच्चे को वॉशरूम ले जा रहे हो, अगर आठ नौ बजे बच्चा टॉयलेट कर रहा है तो ठीक है, अगर नहीं कर रहा है तो जब आप सोने जाने वाले हो लाइक दस बजे, साढ़े दस बजे, आप उस टाइम पे एक बार ज़रूर उसको टॉयलेट कराओ। कई बच्चे सोने के जस्ट पहले नहीं करते हैं ना, तो आप जब आप सोने जाने वाले हो, मतलब कि दस ग्यारह बजे आप बच्चे को करा दो टॉयलेट। अच्छा, जब आपने एक चीज़ ऑब्जर्व की होगी, जब भी आप इस दौरान बच्चों की जो ये टॉयलेट करने की आदत है ये छूट जाए, तो आप उस टाइम पे क्या करते हो, लाइक आपने उसको डायपर फ्री रख रखा है बच्चे को, ट्रेनिंग पैंट्स में है बच्चा या ब्लूमर वगैरह पहन के सो रहा है, तो एक काम ये भी कर सकते हो आप ना बार बार चेक करो। वैसे भी हम हमें नींद नहीं आती है, मतलब मेरे साथ तो ऐसे ही होता था, जब नन्नू सोती रहती थी तो मैं बार बार चेक करती रहती थी कहीं उसने टॉयलेट तो नहीं कर दिया है, टॉयलेट तो नहीं कर दी है। तो ऐसे ना आपको समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्टली कितने बजे बच्चा टॉयलेट कर रहा है। ऐसा एक पर्टिकुलर टाइम होता है, लाइक तीन चार बजे करेंगे या सुबह के पाँच बजे करेंगे, तो जो भी है उस टाइम को आपको नोटिस करना है। मान लीजिए एक दो दिन आपने नोटिस किया, ऐसा हमने भी किया एक्चुअली, फिर उसके बाद आप ना पर्टिकुलर उसी टाइम के जस्ट आधे घंटे पहले का ना अलार्म सेट कर लो, और जैसे आपका अलार्म बजा और बच्चे को उठाकर ले जाओ वॉशरूम, पक्के से बच्चा करेगा टॉयलेट, पक्के से करेगा, और जैसे ही वो करेगा टॉयलेट तो बस आपकी टेंशन खत्म, फिर आगे वो सो ही जाएगा। और ये चीज़ आपको 10-15 दिन रेगुलर करना पड़ेगा। इस तरीके से आप करोगे ना तो फिर मतलब धीरे धीरे बच्चा फिर सीख जाएगा। अगर उसको टॉयलेट आ भी रहा होगा तो वो खुद जगह कर बता देगा, क्योंकि उसे बहुत अटपटा लगेगा। ब्लैडर में टॉयलेट को होल्ड करना थोड़ा सा बच्चे के लिए भी डिफिकल्ट हो जाएगा, तो वो खुद अपने आप ही उसको बता देगा आपको। तो बेसिकली तीन चीजें हैं, मतलब कि आप रात को सुलाने के पहले बच्चे को टॉयलेट करा दो, दूसरी चीज लिक्विड डाइट मत दो, और तीसरी चीज अगर बच्चा बहुत बार कर रहा है, बीच में कर रहा है, रात को सुलाने से पहले अगर आप टॉयलेट करा दे रहे हो तो भी कर रहा है बीच रात में, तो आप एक पर्टिकुलर टाइम देख लो, थोड़ा सा एनालाइज करना पड़ेगा, उस पर्टिकुलर टाइम पे आप अलार्म लगा लो और फिर वो बच्चे को करा दो, तो ऐसे बच्चा आराम से कर लेगा। हमारा तो यही हुआ है, मतलब मैंने नन्नू का, हम लोगों ने दूध रात का बंद किया, उसने करना छोड़ दिया। फिर बारिश के टाइम पे कई बार प्रॉब्लम होती है अगर कुछ बच्चों में, तो आपको मिड नाइट फिर उठ के बच्चे को टॉयलेट कराना पड़ेगा। इसको आपको सही टाइम पे कर लेना चाहिए, मतलब तीन, तीन चार साल का, ढाई तीन चार साल का अगर बच्चा है उस टाइम पे ही आप कर लो तो सही रहेगा।
इस तरीके से बच्चा आराम से छोड़ देगा रात को टॉयलेट करने की आदत। लेकिन अगर आप इसके बाद मतलब पाँच छः साल का बच्चा हो गया तब ट्राई करोगे ना, तब थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, क्योंकि बच्चे को उस टाइम पे ब्लैडर को एक्चुअली बच्चे के ब्लैडर को कंट्रोल करने की आदत ही नहीं है, मतलब उसको वो होल्ड करके नहीं रख पा रहा है। तो इस चीज़ का थोड़ा सा आपको मेक श्योर करना पड़ेगा राइट एज में इस चीज़ को आप करें। हालांकि बाद में भी बच्चे सीख जाते हैं। एक और चीज़ क्या होती है, कई बार ना हम बच्चे को इतना ज़्यादा डरा कर रखते हैं, ऐसा करोगे तो छिपकली आ जाएगी, ऐसा करोगे तो ये हो जाएगा, ये डांट देंगे, वो मारेंगे, तो बच्चे डर के मारे भी बच्चे जो है वो रात में बेड गीला कर देते हैं। तो इस चीज़ का भी थोड़ा सा आपको ध्यान रखना ज़रूरी है कि ज़्यादा नहीं डराओ यार बच्चे को, <laughs> बच्चा है वो। तो बस ये सिंपल से चीज़ है, अगर आप इसको फॉलो कर लेंगे तो आपका बच्चा रात को बेड को गीला नहीं करेगा और डायपर फ्री हो जाएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you so much, thank you for watching.